Good morning student. आज हम कुछ डेफिनेशंस के बारे में पढ़ेंगे, some important definition. Now the first definition is pole. Centre of the reflection surface of the mirror is called pole and the it is denoted by P. मतलब आप ये देख रहे हैं कैसा है, कॉन्केव मिरर है, ये इसका शेडेड पार्ट है। तो जहाँ से लेके शेडेड पार्ट जहाँ तक रहता है, मतलब एम से लेके एम डैश, इसका जो मिड पॉइंट होता है वो हमारे लिए पोल होता है। ऐसा नहीं, शेडेड पार्ट का जितना शेडेड पार्ट है उसका मिड पॉइंट हमारे लिए पोल होगा। उसको हिंदी में बोलते हैं हम ध्रुव। दर्पण के परावर्तक तल का केंद्र, दर्पण है ये, ये परावर्तक तल है, शेडेड पार्ट इधर है, परावर्तक तल का अंदर है, तो दर्पण के परावर्तक तल का केंद्र ध्रुव कहलाता है। इसे पी से प्रदर्शित करते हैं। इंग्लिश में क्या है, centre of the reflection surface of the mirror is called pole. Centre, reflection surface का जो सेंटर है वही हमारे लिए क्या रहेगा, pole. Now the second definition is centre of curvature, वक्रता केंद्र। तो सेंटर ऑफ स्फेयर, मतलब स्फेयर का अगर ये मिरर है तो ये मिरर किससे मिलके बना है, स्फेयर से ही मिलकर बना है, और, और स्फेयर है तो ये इसका सेंटर है। तो क्या है, centre of sphere is centre of curvature, मतलब जो स्फेयर का सेंटर है वही कर्वेचर का भी सेंटर ही होगा। और इसको किससे डिनोट करते हैं, सी से। मतलब गोलीय दर्पण का केंद्र वक्रता केंद्र कहलाता है। मतलब जो इस गोले का केंद्र है वही किसका रहेगा, इस दर्पण का भी केंद्र हो जाएगा। और इसको किससे डिनोट करते हैं, सी से। Now the principal axis, third definition क्या है, principal axis हिंदी में बोलते हैं मुख्य अक्ष। Join the pole and centre of curvature. Join मतलब किसी दो चीजों को ज्वाइन करना है, किस किस को ज्वाइन करने की बात कर रहे हैं, पोल और centre of curvature. तो पोल कहाँ है, ये रहा, centre of curvature यहाँ। तो इनको ज्वाइन करते हुए जो लाइन जारी है इसको हम क्या बोलते हैं, principal axis. मतलब ये हमारे लिए क्या हो गई, principal axis हो गई, मुख्य अक्ष। मतलब जो प्र-, अ, पोल और centre of curvature से होते हुए जाती है उसको हम क्या बोलते हैं, principal axis. तो डेफिनेशन क्या है, join the pole and the centre of curvature is with line. एक लाइन से होते हुए जाती है और वही लाइन क्या है, a line is called principal axis. Hindi में क्या बोल सकते हैं, ध्रुव तथा वक्रता केंद्र को मिलाने वाली रेखा ही मुख्य अक्ष कहलाती है। क्लियर हो गया principal axis. Join the pole and centre of curvature is with line, a line is called principal axis. Clear. Now the fourth definition is radius of curvature. Hindi में बोलेंगे वक्रता त्रिज्या। तो देखो अब हमारे पास ये मिरर है, ये सेंटर है, मैंने बताया था स्फेयर का सेंटर। तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस क्या है? रेडियस। तो जो radius of curvature है, जो रेडियस है सर्कल स्फेयर की, वही radius of curvature, जैसे सेंटर था स्फेयर का तो ये centre of curvature हुआ, तो रेडियस जो होगी वही radius of curvature होगी। तो same as it is, distance between pole and the centre of curvature is called radius of curvature. It is denoted by R. मतलब किसके बीच की distance between, distance between pole and the centre of curvature is called radius of curvature and it is denoted by capital R. ध्रुव तथा वक्रता केंद्र के बीच की दूरी वक्रता त्रिज्या कहलाती है और इसे किससे प्रदर्शित करते हैं? कैपिटल आर से। ठीक है। Now the next definition is principal focus, principal focus of the concave mirror. हमने कॉन्केव मिरर की बात कर रही है तो देखो क्या है, the ray of light emerging parallel to principal axis of a concave mirror passes through a point after reflection is called principal focus. जो फोकस होगा कॉन्केव मिरर का वही प्रिंसिपल फोकस हो जाएगा। It is denoted by capital F. मतलब अवतल दर्पण पर मुख्य अक्ष के समांतर आपतित किरणें परावर्तित होकर दर्पण की मुख्य फोकस के जिस बिंदु पर मिलती है वह बिंदु अवतल दर्पण का मुख्य फोकस कहलाता है, जिसे कैपिटल एफ द्वारा प्रदर्शित करते हैं। मैं बाय डायग्राम आपको बताती हूँ कि ये हमारे पास कॉन्केव मिरर है। ठीक है, principal axis से पैरेलल रेज आ रही है, आने के बाद आफ्टर रिफ्लेक्शन जिस पॉइंट पर आकर मिलती है वो पॉइंट हमारे लिए क्या कहलाता है? कॉन्केव मिरर का फोकस पॉइंट। क्लियर, वही बोल रहे definition, the ray of light emerging parallel to principal axis, principal axis के साथ पैरेलल आ रही है कॉन्केव मिरर पर, पासेस थ्रू अ पॉइंट, एक सारे पॉइंट से पास होते हुए जा रही है, after reflection is called principal focus. मतलब सारे पॉइंट्स रिफ्लेक्शन के बाद जिस पॉइंट पे मिलती है वही हमारे लिए क्या हो जाएगा? Principal focus of the concave mirror. ठीक है, now the six point is focal length. Focal length, focal length क्या होती है? The distance between the principal focus and the pole of a spherical mirror is called the focal length. क्या क्या है देखो, पोल और फोकस। फोकस का आता है हमेशा पोल और centre of curvature के बीच में, क्योंकि पैरेलल के बाद ये यहाँ से इंटरसेक्ट हो जाती है। क्लियर है। अब जैसे ही यहाँ पे ये फोकस है तो हमारे पास क्या है, पो distance between pole and focus is called focal length. मतलब यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस हमारे लिए क्या हो जाएगी, focal length, and it is denoted by small F. Clear. तो डेफिनेशन क्या हो गई हमारे पास, गोलीय दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य फोकस के बीच की दूरी फोकस दूरी कहलाती है। इसे स्मॉल एफ द्वारा बताते हैं। फोकल लेंथ को स्मॉल एफ के द्वारा बताते हैं, फोकस को कैपिटल एफ के द्वारा। डेफिनेशन यही है, the distance between the principal focus and the pole of a spherical mirror is called the focal length and it is denoted by small F. तो आपके पास इस मिरर से रिलेटेड छह डेफिनेशन मैंने आज आपको समझाई है। इसमें से टू मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में। ये सारी डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है।